हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ। और इस रीडिंग का जो थीम है, आ, ये चैनल ऐसा हो रहा है आप सभी के लिए यहाँ पर कि आपको मतलब आपने जो बलिदान दिया है वो क्यों दिया है और किसके लिए दिया है। ओके, मतलब यहाँ पर इस रीडिंग से आपको आपके बहुत सारे सवालों के जो जवाब जो आपके मन में उथल-पुथल चलते रहते हैं, उथल-पुथल होती रहती है, उसके सवाल जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकते हैं। जो भी मुझे यहाँ पर मेरी इंट्यूशन गाइड कर रही है। ओके, मतलब यहाँ पर आपने क्यों और किसके लिए बलिदान दिया है। ये बलिदान देखो ऐसा है कि यहाँ पर ये बलिदान किसका दिया जाता है, जहाँ पर हम जिसे हम अपना मानते हैं, जो हमारी खुशी होती है, है ना, जहाँ पर हमारा कोई सपना होता है, कोई आ, कुछ ऐसी चीज़ होती है जो खुद खास होती है, प्रमुख होती है हमारे जीवन में, और उसका हमें बलिदान करना पड़ता है। चाहे वो आ, आप चाह कर कर रहे हो या बिना चाह कर कर रहे हो, चाहे आप अपनी मर्जी से कर रहे हो या ना मर्जी से कर रहे हो, बलिदान वही होता है जो हंसी हंसी कर दिया जाए, जैसे समर्पित कर देना, है ना, ये बलिदान होता है। यहाँ पर मुझे आप लोगों की जो एनर्जी आ रही है, यहाँ पर आपने आपने क्यों और किसके लिए बलिदान यहाँ पर किया है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये बलिदान है आपका, ये आपने इसमें किसी का भी फायदा नहीं है। ये इस बात को आप समझ लो, कान खोल के सुन लो। आज आपके ईश्वर परमात्मा ये इस रीडिंग के जरिए आपको बताना चाहते हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका ही फायदा है। ये जो बलिदान भी आपने दिया है, ठीक है, ये आप ही के लिए ही है। इस बलिदान से किसी किसी का कोई फायदा नहीं हो रहा है, इस बलिदान से आपका ही फायदा हो रहा है। जो आपसे छीना गया है, मतलब छीनने की बात नहीं यहाँ पर, त्याग, आपने त्याग दिया है, आपने बलिदान दिया है अपनी खुशियों का। यहाँ पर जो आप बोल रहे हैं, मैंने मेरी खुशियों का गला घोट दिया, मैंने ये कर दिया, आ, बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो आपके माइंड में चल रही होंगी या पास्ट में लेकर, या मैंने उनको माफ़ यहाँ पर कर दिया। तो यहाँ पर ये रीडिंग आपको ये प्रूफ कर सकती है कि ये जो आपने बलिदान दिया है, ठीक है, ये जो त्याग त्याग करा है आपने, ये अपने खुद के लिए यहाँ पर किया है। किसी के ऊपर कोई आपने, सॉरी मेरे मुंह से शब्द निकल रहा है कि एहसान नहीं करा है, ठीक है, क्योंकि देखो ये बलिदान और त्याग भी कब माना जाता है, अगर आप अपनी मर्जी से हंसते हंसते किसी चीज़ को, आप अपनी हर चीज़ को, आ, हर चीज़ नहीं, यहाँ पर जो आपकी प्रमुख है, जो आपका आ, हो सकता है किसी किसी का यहाँ पर नेचर नेचर भी हो कि आपका हंसता खेलता मुस्कुराता परिवार था, या आपकी जैसे आपका बहुत ऐसा जॉली मिजाज था, या बहुत खुश रहने वालों में से थे आप यहाँ पर, बहुत हैप्पी हुआ करते थे आप यहाँ पर। अचानक से ये सारी चीज़ें क्यों हुई, सब कुछ जैसे ख़त्म सा हो गया, सब कुछ जैसे आ, जैसे किसी ने मेरी खुशियों का गला घोटा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक तरह का जैसे कहते हैं ना कि ये एक हंसते हंसते इस चीज़ को भी आपने हंसते हंसते लिया है, ठीक है। वो बात अलग है कि वहाँ पर आपको दर्द हुआ होगा, आपको तकलीफ हुई होगी, आपको पेन हुआ होगा, ठीक है। लेकिन जो भी आपकी लाइफ में जो भी त्याग और बलिदान आपने दिया है, खुद के लिए दिया है, बलिदान त्याग भी आपने जैसे ऐसा नहीं है कि उस गिल्टी में आप रहे हो, वो बात अलग है कि आपके दिमाग में थॉट्स आते होंगे इस चीज़ को लेकर, लेकिन आपकी जो सोल है, आपकी जो आत्मा है, वो वो बात अलग है कि आप सोचते हो कि मैंने ये दूसरों के लिए करा, ये करा, वो करा। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि आपने, आपका नेचर स्वभाव ही ऐसा है कि आप किसी के लिए कुछ भी कर सकते हो। आप जैसे यहाँ पर आपकी खुशी दूसरों में ही है, यहाँ पर आपको अपने आप को खुश करने में नहीं है, आपको दूसरों को दूसरों के लिए अच्छा सोचना, दूसरों के लिए केयर करना, दूसरों को अपना मानना, ये आपका इस तरह का नेचर स्वभाव है। तो बलिदान यहाँ पर त्याग आपने अपनी खुशी के लिए यहाँ पर किया है, और वो जो करते भी थे आप वहाँ पर, जैसे उसमें कोई स्वार्थ की भावना नहीं होती थी, इसीलिए वो त्याग और बलिदान आपका बन चुका है। अगर किसी स्वार्थ से, ठीक है, अगर किसी स्वार्थ से करते उस काम को, दूसरों के लिए करते, दूसरों को प्रेम देते, दूसरों की हेल्प करते, दूसरों को अपना मानते, अगर वो स्वार्थ से करते आप उस चीज को, उसमें कुछ स्वार्थ छुपा होता आपका। देखो सामने वाला जाने ना जाने, वो परमात्मा जरूर जानता है। आपने ये स्वार्थ, आपने जो भी का बलिदान दिया है, त्याग करा है, अपनी खुशियों का गला घोटा है, बहुत चीजें ऐसी आपकी लाइफ से गई हैं जो आपको बहुत आपके लिए अहम रखती थी, आपके लिए मायने रखती थी, वो चीज़ें आपकी ज़िंदगी से गई हैं, ठीक है। लेकिन उसमें भी आपने यहाँ पर जो भी आपने किया वो हंसते हंसते किया, आपको कोई गिला शिकवा नहीं है उस चीज़ का, ठीक है, कि मैंने ये किया, मैंने वो किया। जब आप करते थे किसी काम को किसी किसी के लिए यहाँ पर, ठीक है, त्याग करते थे या बलिदान करते थे, मतलब ये नहीं है कि आपने अपने आप को ख़त्म कर दिया था उनके लिए। एक छोटी सी भी चीज़ को आप निस्वार्थ आप किसी को समर्पित कर देते हो, दे देते हो, तो आपकी तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ बहुत खास ऐसी आ, ऐसा था आपके पास जो आपने दिया, वो भी मैं आपका जैसे आ, आपका आपका स्वभाव, आपका जो आ, आपका जो स्वभाव में लचीलापन है ना, जो कहीं पर भी आप फोल्ड हो जाते हो, कहीं पर भी अपना हर किसी के लिए आप प्रेम जताने लगते हो, ये उसी की ऊर्जा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर वो सब चीज़ें मैं यहाँ देख रही हूँ आपके लिए कि आपने जिस तरीके से जिस तरीके से सामने वाले को अपना अपना प्रेम दिया, अपना अपना समय दिया वहाँ पर, वो निस्वार्थ था और वही त्याग और बलिदान में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि वहाँ पर आपकी खुशी थी, वहाँ पर आपकी खुशी थी। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जैसे किसके लिए किया था और क्यों किया था, क्यों किया था, आपने अपनी खुशी के लिए किया था क्योंकि वहाँ से आपको खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है। किसके लिए किया था? अपने आपके खुद के लिए किया था, ठीक है। इंसान जो करता है अपने लिए करता है। मुझे नहीं पता किससे रीडिंग रेजोनेट होगी क्योंकि चैनल हुआ आप सभी के लिए, मैं यहाँ पर आ, ये चैनल लेती हूँ, तो मुझे <laughs> कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई है कि नहीं हुई है। Okay, thank you, thank you so much. Video को लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। बहुत बहुत बिग वाला thank you. Sawan start होने वाला है 20 तारीख से, पहला सोमवार 21 या 22 से होगा। <laughs> और बहुत बहुत बधाइयाँ आपको सावन की। सावन का महीना आपके लिए बहुत खास होने वाला है। बहुत कुछ चीज़ें ऐसी होने वाली कि जहाँ पर आप और भी इस काम को आप अपना आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जो त्याग और बलिदान वाली भावना है ना आपकी, ये भाव है ना आपके, और उमड़ कर बाहर आएंगे आपके। और ये किसके लिए कर रहे हो आप? अपने खुद के लिए यहाँ पर कर रहे हो। ओके, और भोलेनाथ आपकी सभी मनोकामना पूरी करे। भोलेनाथ आपकी खुशियों में वो झोली डाले सावन के महीने में जो आप अभी तक तलाश कर रहे थे, जो जिसे आप अभी तक मांग रहे थे। Thank you, thank you so much. और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप बलिदान किसके लिए और क्यों कर रहे थे? Thank you. मुझे ऐसा लग रहा है कि <laughs> आ, पता नहीं इस रीडिंग आपके लिए कितने मायने रखती है कितने नहीं, लेकिन मेरे लिए ये एक बहुत डीप मैसेज है आप लोगों के लिए। Thank you, thank you so much. ताकि बहुत सारी गलतफहमियां दूर हो जाएं, ठीक है। इंसान करता है अपने लिए, खुद के लिए करता है, कभी दूसरों के लिए नहीं करता। आप किसी का कुछ कर भी रहे हो, हेल्प भी कर रहे हो, उससे भी आपको खुशी मिल रही है ना। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी को ही जा रहा है, लेकिन आप निस्वार्थ करते हो, कोई स्वार्थ नहीं है उसमें, इसीलिए आप उस खुशी को भी फील कर रहे हो। अगर स्वार्थ से करते हो ना तो उसकी खुशी नहीं मिलेगी आपको, बिल्कुल भी नहीं मिलने की। और आपने तो बहुत इस चीज़ को अंदर तक महसूस करा है कि किसी की हेल्प करते, किसी का हम अपनी, किसी की खुशी के लिए हम जब अपनी खुशी को दाव पे लगा देते हैं, ठीक है, तो वही ये बलिदान था कि आपने दूसरों की खुशी के लिए अपनी खुशी को दाव पे लगाया है। तो यहाँ से आपको खुशी मिल रही है कि नहीं मिल रही? अगर स्वार्थ से करते तो वो खुशी आपको नहीं मिलती। ओके, तो thank you universe, thank you so Har Har Mahadev, Har Har Mahadev. अपने thank you.
ओके <laughs> देखो मैसेज यहाँ पर आपके लिए निकल के आ रहा है कि ना ये आपके बहुत सारे सवालों के जवाब हैं। ओके आ, आप शायद अपनी आ, अभी भी आप अपनी उस जो आपने खुशी का बलिदान दिया है किसी की खुशी के लिए अपनी खुशियों का गला घोटा है अपनी खुशी का बलिदान यहाँ पर दिया है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अभी भी शायद आ, उस खुशी को आप देखो यहाँ पर क्या होता है ना कि बलिदान और त्याग का फल हमें आगे मिलता है हमें कभी पीछे नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आपके लिए फर्स्ट कार्ड में आपके लिए गाइडलाइंस निकल रही है कि आपने जो त्याग और बलिदान दिया है ठीक है उसका फल आपको आगे मिलेगा। आपको सिर्फ यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि आप आ, आप ये मत सोचो कि आपने कुछ गलत करा है या इसका फल आपको क्या मिलेगा आ, ओके या आपने जो किया वो सही किया कि गलत करा इन सब चीज़ों को आप अपने माइंड से निकाल दो। आप सिर्फ यहाँ पर आपको फोकस कहाँ रखना है अपने आगे का अपने फ्यूचर के ऊपर यहाँ पर फोकस रखने की ज़रूरत है ठीक है। जो कुछ भी किया था आपने त्याग क्यों करा वो त्याग यहाँ पर इसलिए करा क्योंकि आ, उसमें आपकी खुशी हुई खुशी यहाँ छुपी हुई थी ऐसा और उसका जो त्याग आपने किया था उसका फल आपको आगे यहाँ पर मिलने वाला है ठीक है। किसके लिए किया था वो यहाँ पर आ, ये जैसे कहते हैं ना कि ये शायद अभी भी क्वेश्चन मार्क आपके दिमाग में है कि किसके लिए किया मैंने ठीक है। जो जिसे मैंने अपना माना जिसे मैंने अपना समझा वही मुझे चीट करके चले गए वही मुझे धोखा देकर चले गए। तो यहाँ पर आपके लिए गाइडलाइंस आ रही है कि इस क्वेश्चन मार्क को आप अपने हटाओ आप अपने आगे से और आपको आगे बढ़ने के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है ठीक है। यहाँ पर आप अपनी आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप अपनी खुशियों को अभी भी पीछे ढूंढ रहे हो कि आपकी तलाश कहाँ है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि पीछे अभी भी कुछ खोजबीन कर रहे हो कि पास्ट में जो मैंने आ, जो मैंने मेरी खुशियाँ थी ठीक है वो मुझे पास्ट में मिलेगी कि नहीं मिलेगी। लेकिन आपके लिए गाइडलाइंस निकल रही है कि आपने जो भी त्याग और बलिदान दिया है वो आ, उसकी खुशी जैसे आपने वो तो कर दिया वो तो कर दिया अपनी खुशी के लिए वो तो कर दिया आपने लेकिन उसका फल आपको आगे मिलेगा। अब उस चीज़ के बारे में सोचना ओके और वहाँ पे ठहरे रहना रुक के रहना उसके बारे में सोच विचार करना ये कोई तुक नहीं है आपका ये कोई तुक नहीं है ना कोई आपका नज़रिया है। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि उसका फल आपको आगे मिलेगा उसको आगे अपने फ्यूचर आगे देखो फ्यूचर की तरफ यहाँ पर देखो ठीक है। तो यहाँ पर आपके दिमाग में मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जो भी आपने किया वो आपको काफ़ी परेशान करती हैं चीज़ें ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि आप सिर्फ आगे बढ़ो। यहाँ पर आ, ये जो चीज़ें आपके माइंड में चलती हैं ये आपको शायद ये आपको आ, आपको काफ़ी ऐसा एहसास भी दिला दिलाती हैं। आपके दिमाग में ये प्रश्न उठते होंगे कि आपके साथ चीटिंग हुई है, आपके साथ धोखा हुआ है, आपके साथ आपने बहुत कुछ करा है लेकिन बदले में उन्होंने आपको कुछ भी नहीं दिया है। तो वो आपका त्याग था कि आपने दूसरों की खुशी के लिए अपना, अपनी खुशियों का यहाँ पर गला घोटा है। लेकिन, लेकिन जब हम अच्छा करते हैं किसी के साथ में तो अपने दिमाग में आपने अच्छा किया है ना, तो उसका फल आपको अच्छा ही मिलेगा। आप ये मत सोचो कि किसी के साथ आपने चीटिंग करी है, आप आ, यहाँ पर धोखा दिया है। मुझे नहीं पता किससे रीडिंग रेजोनेट होगी, ठीक है, लेकिन जो चैनल आ रहा है द हर्मिट, हम्म, यहाँ पर आपके, आपने जो बलिदान किया है, ठीक है, किसके लिए किया है और क्यों किया है, किसके लिए किया यहाँ पर कि आप सच बताओ ना कि अगर आप, ये आपकी एक खुद की ऐसी जर्नी है, ये एक आपकी एक ऐसी यात्रा है कि जहाँ पर आप आ, शायद अगर देखो मैं एक बात बताऊं आपको, अगर आप अपने आप को पहचान सकते हो ना, तो सिर्फ एक ही जर्नी है, एक ही रास्ता है कि जहाँ पर आप अपने आप को ढूंढ सकते हो या पहचान सकते हो। आप काफ़ी चीज़ों में मुझे ऐसा लग रहा है ना कि शायद आप अपनी, आप अपनी खुशियों, आप अपनी खुशियों को है ना दूसरों में ढूंढते हो। जैसे आपको एक्चुअल में आपकी खुशी है कहाँ, एक्चुअल में आप चाहते क्या हो, आप जाना कहाँ चाहते हो, ठीक है, आप चाहते क्या हो, आपका ड्रीम क्या है, आपका सपना क्या है यहाँ पर, ठीक है। जैसे वो एक, एक तलाश, एक खोज, ठीक है, कि जहाँ पर आपकी, अब जैसे कहते हैं ना कि जब हमें अपनी खुशी के बारे में नहीं पता होता है तो हम दूसरों को खुश करने में लगे रहते हैं और दूसरों को खुश करने के आ, मतलब उनको खुश करते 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 हम अपनी खुशियों की भी बलि दे देते हैं, उसका भी त्याग हम कर देते हैं। ये क्या होता है, ये यही होता है कि जब हम अपने अंदर से, जब हम अपनी, अपने भीतर से अपनी, अपने आप को नहीं पहचान पाते हैं, ठीक है, कि एक्चुअल में आपकी खुशी है कहाँ, और हम दूसरों को खुश करने में ही लगे हुए होते हैं और उनकी खुशी में ही अपनी खुशी को ढूंढते हैं, ठीक है। तो ये जो त्याग था, ये जो बलिदान था आपका, ये यहाँ पर जैसे आपके लिए ही था, ठीक है, आप ही के लिए था कि जहां पर आप अगर इन सब चीज़ों को आप नहीं करते तो शायद आपकी एक जर्नी थी जहां पर आप अपने आप को कंप्लीट नहीं कर पाते, आपको कंप्लीट नहीं कर पाते यहाँ पर कि द हर्मिट यहाँ पर आ, बहुत जैसे अंदर से खाली है, वो बहुत कुछ चीज़ों की तलाश है, उसको कुछ ढूंढ रहा है वो अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में यहाँ पर, ठीक है। और जब कोई खाली होता है अंदर से, उसे, उसे खुद की अहमियत नहीं पता होती, उसे खुद के अपना वजूद नहीं पता होता। सॉरी, मेरी रीडिंग में निकल रहा है तो मैं बोल रही हूँ यहाँ पर, ठीक है, लेकिन आपके लिए शायद मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर चीज़ें क्या हुई हैं, आपने दूसरों में, जैसे कहते हैं ना कि जब हम अपने अंदर से खुशी को फील नहीं कर पाते हैं, ठीक है, या अपनी, अ, हम अपने उस, उस जोन में रहते हैं कि जहाँ पर, अ, शायद दूसरों के ऊपर समय लगाना और अपने ऊपर कम समय लगाना, अपने आप को कम अहमियत यहाँ पर देना। तो ये त्याग और बलिदान, ये त्याग और बलिदान जैसे आपने ये, ये शायद आपकी एक यात्रा का एक पार्ट हो सकता है कि यहाँ से आपको बहुत कुछ लर्न करने के लिए मिला है, बहुत कुछ लर्निंग आपकी रही है इसमें कि आपने क्यों करा और किसके लिए यहाँ पर करा। ये आपके लिए प्रश्न हो सकता है कि आप अंदर से जैसे, अ, आप अपने अंदर से जैसे बहुत कुछ चीज़ों को बाहर निकालना चाहते हो, जो चीज़ें आपके अंदर दबी हुई हैं। बहुत सारे प्रश्न हैं जो मैं बता रही थी स्टार्टिंग में कि उथल पुथल है कि आपको जाना कहाँ है, आपकी एक्चुअल में खुशी कहाँ है, जिस पे अभी तक समय लगाया, प्रेम लुटाया, जिसके लिए अपनी खुशियों का गला घोटा दूसरों की खुशियों के लिए, वहीं से आपको अभी तक कुछ नहीं मिला है, ठीक है। तो एक्चुअल में है क्या चीज़ें, हैं क्या यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर गाइडलाइंस आपके लिए निकल रही है कि आपको, आपको जो भी आपने पास्ट में किया उसके ऊपर सोच विचार नहीं करना है, क्योंकि अगर आप अपने आप को ढूंढना चाहते हो, अपनी पहचान बनाना चाहते हो कि आपने किसके लिए त्याग करा, बलिदान करा, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको पीछे ही धकेल कर ले जाएंगी। आपको सिर्फ अपने आप को पहचानना है, ठीक है, अपने खालीपन को पूरा करना है, अपना वजूद ढूंढना है, आपका उद्देश्य क्या है, आपको जाना क्या है, आपकी खुशी कहाँ है, ठीक है। ये एक बहुत बड़ी चीज़ें हैं आपके सामने जिसे आपको सोच विचार करने की ज़रूरत है। The hangman, आपका आपने त्याग और बलिदान क्यों और किसके लिए किया है। यहाँ पर बहुत कुछ चीज़ें ऐसी थी कि जहाँ पर आप आ, सच्चाई, सच्चाई क्या है उसे शायद आप देख नहीं पा रहे थे। सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि आप दिशाहीन हो रहे थे, आपको आ, हर चीज़ का प्रति जैसे कहते हैं ना कि नज़रिया है ना, नज़रिया आपका बहुत अलग था, आपका माइंड आपके साथ गेम खेलता था, ठीक है। आप जो सच्चाई है वो, वो सारी चीज़ें आपके जैसे आपको, आपको परे थी। आप अपनी आ, सबसे बड़ी बात यह है कि हो सकता है कोई कोई यहाँ पर आध्यात्मिक जर्नी पर हो, शायद पहले आप अपने आप को बहुत कुछ चीज़ों में आप अपने आप को इन्वॉल्व रखते थे। कुछ ऐसा नहीं था आपके पास कि जहाँ पर आप फोकस लगा पाते या ध्यान लगा पाते, ठीक है। कोई ऐसी चीज़ जो आपकी खुद की हो जहाँ पर आपको आ, आपके लिए पहचान बनाए कि यहाँ ये आपकी पहचान है, ठीक है। अभी तक आपके साथ बहुत चीटिंग हुई, धोखा हुआ, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं यहाँ पर, लेकिन इसके पीछे का भी एक रीज़न, एक कारण कि आपने अपनी जैसे ऊर्जा, आपने अपनी ऊर्जा को गलत डायरेक्शन, गलत दिशा में आप लेकर गए हो। लेकिन जो ये त्याग और ये बलिदान आपने जो दिया है उसकी वजह से ही आप अपने आप को पहचान पाए हो। देखो कहते हैं ना कि धक्का जब तक नहीं लगता है, चोट जब तक नहीं लगती है, तब तक हम आ, हम अकेले नहीं होते। अकेले नहीं होंगे तब तक हम अपने आप से नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। तो वो त्याग और वो जो बलिदान आपने खुद के लिए किया था ताकि आप सही डायरेक्शन में आ सको, जो चीज़ें आप देख नहीं पा रहे हो वो आप देख सको यहाँ पर। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि आप क्या नहीं देख पा रहे थे, आप ये नहीं देख पा रहे थे कि आप कितनी ओल्ड सोल हो, ठीक है। आपको, आपके अंदर इतना ज्ञान है, इतना भरपूर ज्ञान है, इतनी नॉलेज है, इतना आप, अगर आप अपने आप को पहचानते हो, अपने ऊपर विश्वास करते हो, ठीक है, तो आपको हर सवालों के जवाब खुद के भीतर ही यहाँ पर मिलेंगे। लेकिन आप उस डायरेक्शन में नहीं थे। आप अंदर से, जैसे कहते हैं ना कि अंदर से आपके बहुत सवाल जवाब हैं आपके भीतर और आप उन्हें बाहर ढूंढ रहे थे, ठीक है, आप उन्हें बाहर ढूंढ रहे थे, लेकिन बहुत कुछ सवालों के जवाब आपको धीरे धीरे आपको आपके भीतर से, आपके अंदर से ही आपको मिलेंगे। आपकी, आपकी विजडम, आपके पास जो विजडम है, आपने जो एक्सपीरियंस कर लिया है यहाँ पर इस यात्रा में कि आपने त्याग क्यों और किसके लिए किया था, ये बलिदान क्यों किया था आपने, ठीक है। ये बलिदान यहाँ पर अगर मैं सच बताऊँ ना, अगर आप आ, आपके साथ <laughs> चीटिंग, अगर ये लोग आपके साथ ये सब नहीं करते तो आप शायद अपने आप को कहीं नहीं पहचान पाते और आप हमेशा जैसे दूसरों को ही खुश करने में आप अपनी आ, अपने आप को लगाते रहते, ठीक है। तो यहाँ पर ये जैसे खुद को, खुद को ढूंढना, खुद को महसूस करना, ये बहुत सारी चीज़ें आपके सामने खुलकर आई हैं। Okay, king of cups, my god, ये हो आप यहाँ पर। जैसे कहते हैं ना कि माइंड दिल और दिमाग आपके साथ दोनों खेल जाते थे। ये पास्ट की ऊर्जा है आपकी, जिसकी वजह से आप त्याग और बलिदान आप करते रहते थे। ये एक कप लिए बैठा, कप किसको बताता है? प्रेम को बताता है, बलिदान को बताता है, है ना, और इमोशंस को बताता है, भावनाओं को बताता है कि कितने आप, आपके पास अनकंडीशनल प्रेम है, कितनी आपके पास हीलिंग ऊर्जा है, कितना आप दूसरों को केयर करते हो, मदर फिगर, फादर फिगर हो आप यहाँ पर। आपकी, आपकी ऐसी ऊर्जा है ना, जैसे एक घर का बड़ा बुजुर्ग कैसे सबको समेट कर बैठता है, ठीक है, कैसे सबको अनकंडीशनल प्रेम देता है। ये एक ऐसी ऊर्जा है, किंग ऑफ कप्स। आप जैसे मैं एक बात बताऊं, अगर आप त्याग और बलिदान आपने क्यों और किसके लिए करा, तो ये तो करोगे ही करोगे आप यहाँ पर, क्योंकि आपके वो ब्लड में है, आपके वो खून में है, आपके स्वभाव में है, आपके नेचर में है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अपने आप को भूल जाना, ये, ये कौन सी बात है? ये तो कोई बात नहीं है। अपने आप को भूल जाना, अपने आप को प्रेम देना, अपने आप को समय देना, अपनी केयर करना, अपने आप को जानना, अपने आप को समझना। अगर जब तक आप अपने आप को नहीं पहचानोगे कि आप हो कौन, तब तक आप मतलब यहाँ पर आपके साथ ये जो त्याग और बलिदान है ना, ये सब चलता रहेगा आपके साथ, और वो आगे भी चलता रहेगा। लेकिन जो सवाल जवाब आपके दिलो दिमाग में उठ रहे, जो आपकी लाइफ चल रही थी, अंधकार है ना, अंदर से जो खाली थे आप, तो वो, वो तो ऐसे ही चलता रहता है ना, एज it is. लेकिन यहाँ पर जब आपने अपने ऊपर ध्यान लगाया, अपने ऊपर अपनी, अ, अपने आप को जाना समझा, तब आपको पता चला कि ओहो, आप तो ये हो। आपका, आपका दिल दूसरों के लिए धड़कता है, आपके थॉट्स भी आते हैं, आपके विचार भी आते हैं, तो दूसरों के लिए आते हैं। Thank you universe, thank you so much. Strength, तो मैं क्या बोलूँ यहाँ पर, आप बहुत ब्लेस्ड सोल हो। त्याग और बलिदान, बस कमी कहाँ थी कि आप अपनी अहमियत, अपनी पहचान नहीं बना पा रहे थे, आप अपने ऊपर विश्वास नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऐसी, आ, ऐसी पावर, ऐसी शक्ति जो आपको बहुत स्ट्रांग करती है, जो आपको बहुत ज़्यादा आपको एक ऐसी ऐसी शक्ति का एहसास दिलाती है जो अभी तक आप भूल, भूले हुए थे। आप किसके लिए त्याग कर रहे थे और क्यों कर रहे थे, किसके लिए त्याग कर रहे थे अभी तक यहाँ पर मुझे <laughs> ऐसा लग रहा है ना कि आपका जो त्याग था, आपका जो प्रेम था, लविंग केयरिंग वाली जो भावना थी, किसके लिए कर रहे थे, अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है उसके, उसका रिजल्ट आपको मिला ही नहीं है। क्यों कर रहे थे वो यहाँ पर आपके, आप ब्लेस्ड सोल हो, आपके ब्लड में है, आपके खून में है, आपके रग रग में है वो, ठीक है। आपको यहाँ पर आ, शायद आपका उद्देश्य है ये, आपका लाइफ पर्पस है जो आपको आपके ईश्वर परमात्मा वहाँ तक आपको ले जाना चाहते थे, आपको बताना चाहते थे कि एक्चुअल में आप हो कौन। लेकिन आप अपना त्याग <laughs> और बलिदान जैसे इंसानों के ऊपर ही लगा रहे थे। <laughs> सॉरी मुझे हंसी आ रही है। <laughs> मतलब यहाँ पर ईश्वर परमात्मा आपको बताना चाहते हैं कि बच्चे गलत दिशा में जा रहे हो, गलत डायरेक्शन में आप जा रहे हो। आप जो आपका प्रेम नहीं समझता, आपका त्याग और बलिदान नहीं समझता है, वहां से हट जाओ। फ्यूचर में आपको जो आपका त्याग और बलिदान है, आप बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड सोल हो, तो आपको जो अब जो किसके लिए करोगे, वो खुद के लिए कर रहे थे, अभी तक खुद के लिए कर रहे थे, इंसानों के लिए कर रहे थे। अगर फ्यूचर में आप यहाँ पर बहुत ही अलग ही ऊर्जा में आप रहने वाले हो। इस कार्ड से, इस, इस स्ट्रेंथ कार्ड से मुझे इतनी पॉजिटिविटी को फील कर रही हूँ मैं आपके लिए कि मैं बहुत खुश हूँ इस, इस कार्ड को देख कर के आपके पास ये पावर है, ये शक्ति है। जब आपके साथ चीटिंग होती थी, धोखा होता था, जब भी आप कोई बलिदान करते थे या त्याग करते थे किसी के लिए, अपनी खुशियों को दूसरों को देते थे, अपनी खुशी का ख्याल नहीं है आपको, ठीक है। उस ये क्यों करते थे आप? क्योंकि आप, आप आपकी, आपकी खुशी कहाँ है, आपकी खुशी को तो आपसे आपको कोई मतलब ही नहीं था। हम्म, इसीलिए तो आप गलत डायरेक्शन में थे। यहाँ पर आपको विश्वास नहीं था खुद के ऊपर कि आप अपनी एक्चुअल में खुशी को ढूंढ सकते हो। आपकी खुशी, ऐसी खुशी जो आपको अंदर से, अंदर से महसूस हो, जो आपके साथ कोई गलत ना करे, आपके साथ कोई चीटिंग ना करे। और यहाँ पर आप जैसे कुदरत के दिए हुए उद्देश्य को पूरा करना चाहते हो, ये त्याग और बलिदान अभी तक आप इंसानों के लिए कर रहे थे जिन्होंने आपको कुछ भी नहीं दिया, लेकिन अब जो त्याग और बलिदान आपका होगा वो कुदरत आपसे करवाएगा। अभी तक आप अपनी मर्जी से चल रहे थे, लेकिन अब आप चलोगे कुदरत की मर्जी से। आप एनिमल्स लवर हो, एनिमल्स की केयर करना, उन्हें फीड, आ, फीड कराना, उन्हें बहुत ज़्यादा केयर करना, जैसे बहुत कुछ ऐसे कार्य, ठीक है, जो आपका उद्देश्य है उसमें अब आप अपना बलिदान दोगे और वो आपकी खुशी है। वहां से आपको खुशी महसूस होगी। अभी तक बहुत करा, वहां से मिला कुछ नहीं, खुशी भी नहीं मिली, बल्कि चीटिंग और धोखा मिला है आपको वहां पर, ठीक है। तो वो, वो जो पास्ट में भी कर रहे थे वो भी आप अपनी खुशी के लिए ही कर रहे थे, लेकिन अपनी जैसे कहते हैं ना कि वो खुशी आपकी ऐसी थी कि जहां पर आपको मतलब ही लोग आपसे जुड़े हुए थे, घूसखोर लोग आपसे जुड़े हुए थे, जहां पर मतलब निकला नहीं और बस पलटी मारी नहीं, उन्होंने अपनी असली रूप दिखाया नहीं, ठीक है। तो वो खुशी आपकी पल भर की होती थी कि मुझे यहाँ से खुशी मिलेगी, लेकिन ये जो करने वाले हो आप, परमात्मा का जो कार्य आप करने वाले हो, इससे आपको बहुत हैप्पीनेस मिलेगी, खुशी मिलेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको आपकी पहचान यहाँ पर मिलेगी, ठीक है, कि अब जो त्याग और बलिदान आप करोगे, किसके लिए करोगे? भगवान के लिए करोगे, ठीक है। और क्यों करोगे? क्योंकि यह आपका उद्देश्य है। The moon, हम्म, ये, ये जो भगवान ईश्वर का जो उद्देश्य है, जिधर परमात्मा आपको ले जाएगा, वहां से आपकी, आपका जैसे आपका, आपका जो नेचर है, ठीक है, आपका जो स्वभाव है, उसमें भी आप अपने आप को चेंज महसूस करोगे। आपके अंदर की, आपको बहुत ज़बरदस्त हीलिंग होएगी आपकी वहाँ से। आप, आप अंदर से अभी तक खाली थे, ठीक है, आपको खुशी महसूस नहीं होती थी, बहुत नर्वस, उदासीनता, बहुत रोए हो पास्ट में, तो ये जो भगवान के उद्देश्य को आप पूरा कर रहे हो, उसकी आपकी अंदर से, अंदर से एक ऐसी खुशी को महसूस करोगे, अंदर से हीलिंग को महसूस करोगे, जैसे आप फिर से जिंदा हो रहे हो, जैसे आपको एक जीने की वजह मिल चुकी है, जिसकी वजह से आपके सारे दुख तकलीफ वो सब खत्म हो रहे हैं। Okay, four of wands, nine of Thank you universe, thank you so much. और यहाँ से आपके जो अभी तक जिसका आप वेट कर रहे थे कि फाइनली जो मैंने त्याग किया, बलिदान दिया है दूसरों के लिए, ठीक है, उसका फल मुझे कब मिलेगा, तो डोंट वरी, अब यहाँ पर आपको बहुत जल्दी उसका फल यहाँ पर मिल रहा है। यहाँ पर फल क्या मिल रहा है आपका कि आपकी, आपकी एनर्जी में बहुत ज़्यादा शिफ्टिंग हो रही है। एक टाइम पर आप लो एनर्जी में रहते थे और एक टाइम पर आप काफ़ी एक्टिव रहोगे, ठीक है। काफ़ी आपको आपके जो अभी तक जो मिल नहीं पाया है, जो एप्रिसिएशन नहीं मिल पाया, जो खुशी आपको नहीं मिल पाई है, जो ब्लेसिंग्स आपको नहीं मिल पाई है, वो सब आपको मिलेगी, जो जो भी आप जिसका भी वेट कर रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो। ओके, एंड, uh, यहाँ पर thank you universe, thank you so much. Okay, yes, आपके लिए बोला जा रहा है कि जिसने भी आपके साथ, ठीक है, अ, जिसने भी आपके त्याग और बलिदान को, आपके प्रेम को नकारा है, आपको झूठा साबित करा, आपके साथ चीटिंग करी, धोखा दिया है, तो आपके लिए बोला जा रहा है कि अगर उनके लिए भी कुछ अच्छा करने का मौका मिले तो आपको पीछे नहीं हटना है, क्योंकि आपके पास मतलब यहाँ पर आपके पास अनकंडीशनल प्रेम है। आप ईश्वर के एक ऐसी, ऐसी सोल हो जिसके पास हर किसी इंसान को आप संभाल सकते हो। सबसे बड़ी बात है कि वो स्ट्रेंथ है आपके पास कि आप, अ, जिसने भी आपके साथ गलत करा है उसे माफ़ कर देना। माफ़ करना इतना आसान नहीं होता, लेकिन आप कर सकते हो इस चीज़ को। तो उस चीज़ की भी कोई बाउंड्री सेट नहीं करना कि मुझे इसे माफ़ करना है, इससे रिश्ता रखना है, इससे नहीं रखना है, ठीक है। और यहाँ पर जितना ज़्यादा आप इन सब लोगों को माफ़ करते चले जाओगे, उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को हील करता चले जाओगे। और आपकी जो, अ, आपके अंदर जो अनकंडीशनल प्रेम है, त्याग और बलिदान की जो भावना है, ठीक है, वो और ज़्यादा आप उस चीज़ को अंदर से महसूस करोगे। अभी तक फ़ायदा उठाया ना, लेकिन अब फ़ायदा नहीं, क्योंकि आप अपने आप को, अ, अपने आप को समझ रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि अपने ऊपर फेथ रखो, अपने ऊपर विश्वास रखो, ठीक है, कि आप यहाँ पर हर चैलेंजेस का सामना कर सकते हो, हर मुसीबतों का आप सामना कर सकते हो। अपनी इंट्यूशन, अपनी गट फीलिंग्स को सुनो, अपनी अंतरात्मा की आवाज़ को यहाँ पर सुनो, ठीक है। वहाँ से आपको सच और झूठ का सब पता चल जाएगा। आपको सिर्फ अपनी, अ, आप एक Spiritual Journey पर हो, वहाँ से आपकी इनर वॉइस, अपनी अंतरात्मा से कनेक्ट होना है। वहाँ से हर चीज़ आपको पूरी क्लियरिटी के साथ आपको बताई जाएगी, समझाई जाएगी।
टीचर अवेकन्स, आपके अंदर का गुरु यहाँ पर किसी को, किसी के पास स्ट्रेंथ है, नॉलेज है, ज्ञान है, और अभी तक आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफ़ी भटक रहे थे इधर उधर, ठीक है। तो आपके, आपकी सोल से आप, आप अपनी सोल से बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो रहे हो। आपकी, आपको यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि अब आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है। जितना ज़्यादा आप अपने ऊपर विश्वास करोगे, ये तो यहाँ पर आपका गुरु आपके भीतर ही बैठा हुआ है, ठीक है। किसी भी चीज़ के लिए आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है। अपने ऊपर बिलीव करो, सुनो ज़्यादा, ठीक है, अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो, तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर आ, आपको देखने के लिए मिलेगी। आपके लिए बोला जा रहा है कि आपके पास जो नॉलेज है, ज्ञान है, ठीक है, तो यहाँ पर उसे आपको शेयर करने की ज़रूरत है। टीचर अवेकन्स, क्योंकि आपके अंदर का गुरु जाग रहा है। कॉल टू एक्शन, यस, आपके अंदर का जो बलिदान है और त्याग है, ठीक है, आ, वो खाली नहीं जा रहा है। उसकी वजह से आपने अपने आप को पहचाना है, अपनी, अपनी अवेकनिंग करी है, अपने आप का, आपका उद्देश्य, आपका वजूद क्या है, वो चीज़ें आपको आ, फील हुई हैं, महसूस हुई हैं, और उसके लिए जो भी आपने फील करा, महसूस करा, जो भी ज्ञान आपने अर्जित करा है, उसको लेकर आपके लिए बोला जा रहा है आगे बढ़ना है, क्योंकि अब आप फुल्ली चार्ज हो। ओके, लव एंड पीस, ये आपका त्याग और बलिदान क्यों और किसके लिए करा है? जिसके पास लव है, प्रेम है, ठीक है, तो उसके पास शांति भी है। ये हो आप यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए, आपके पास मदरली नेचर, आप बहुत एक माँ की ऊर्जा भी है आपके अंदर, ठीक है। तो ये आपकी माँ की जो ऊर्जा है उसके साथ ही आपको कनेक्ट होने के लिए बोला जा रहा है। आपको अपनी, अपनी जैसे कहते हैं ना कि अपना प्रेम, आपका जो अंदर से जो चीज़ें भगवान ने कुदरती आपको यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है, उसे आपको भूलना नहीं है। ये कुदरती है आपके पास, आपका जो मदरली नेचर है, तो जो दूसरों को हील करते हो आप, ठीक है, दूसरों को आप, बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको यहाँ पर चूज़ करने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि आपको हमेशा पीस और शांति की तरफ यहाँ पर जाना है, ठीक है। और बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसे आप यहाँ पर हील कर सकते हो।
High learning, ठीक है, आपके लिए आ, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर ये भी बोला जा रहा है कि आप चीज़ों को अपनी, आपने जो भी इनर स्टडी करी है, आपने आपको जाना है, समझा है, उसे लेकर अब आप आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ो, ठीक है। क्योंकि मुझे, मुझे जो फीलिंग आ रही है आपके लिए, क्योंकि आपने अपने अंदर से, ठीक है, अपने अंदर से यहाँ पर आपकी, आ, आपकी मदर फिगर और फादर फिगर, ठीक है, यहाँ पर भी दोनों एनर्जीज आई हैं। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपको अपने अंदर से बहुत कुछ चीज़ों को हील करने की ज़रूरत थी, ठीक है, आ, क्योंकि आपका जो त्याग और आपकी जो बलिदान की जो भावना है वो क्यों कर रहे थे उसका आपको कुछ पता ही नहीं था कि क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, किस लिए कर रहे हो आप यहाँ पर, क्योंकि आप अंदर से खाली थे। आपका, आपकी मस्कुलाइन एनर्जी और आपकी फेमिनाइन एनर्जी, ठीक है, आ, वो इनबैलेंस थी, यहाँ पर इनबैलेंस थी, जिसकी वजह से आप भटक रहे थे और आपके, आप जो बलिदान और आप जो त्याग कर रहे थे उसका, उसका रिजल्ट आपको उल्टा मिल रहा था। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर दोनों बैलेंस हैं आपके, ठीक है, वो दोनों बैलेंस हैं। अब आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको एक्शन लेना है, आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना है। फादर फिगर यहाँ पर आप बहुत विजडम है, ज्ञान है आपके अंदर, ठीक है, कॉन्फिडेंस है, और मदर फिगर, ठीक है, प्रेम है और शांति है। ये चीजें आपकी बैलेंस हो रही हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से अब आपको आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ना है। Thank you universe, thank you so much. Okay, joy. अब आपको आपके त्याग का और बलिदान का फल आपको यहाँ पर मिलेगा, जिसकी वजह से आप अपनी अंदर की खुशी को महसूस करोगे। बहुत कुछ चीजें थी जिसके सवाल जवाब आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काफ़ी चीज़ें आपकी लाइफ में ऐसी चल रही थी अ, जो आपको समझ में नहीं आ रही थी, तो उनके सवाल जवाब आपको मिलने वाले हैं। मेरेकल्स, अब आपकी लाइफ में देखना कि आपकी लाइफ में कैसे मेरेकल्स होते हैं, चमत्कार यहाँ पर होते हैं। इसीलिए बोलते हैं सेल्फ लव करो। ओके डियर, तो ये थी आपकी बहुत ब्यूटीफुल रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please like, comment, subscribe and thank you, thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव।